तो दोस्तों, अगर आपका भी एक YouTube channel है तो आपके लिए ये Video बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आप सभी के लिए इस Video में एक बैड Update मैं देने वाला हूँ। दोस्तों, Update सुनने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे Channel को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे Channel को subscribe कर दीजिएगा। कोई भी आपका क्वेश्चन हो इंस्टाग्राम आईडी पर आप पूछ सकते हैं, और अगर आपको Video पसंद आती हो तो Video को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों, अभी मुझे दो तीन दिन पहले एक भाई का मैसेज आया इंस्टाग्राम पे, और उस भाई ने बताया कि सर मेरे Channel का मोनेटाइजेशन Youtube ने बंद कर दिया है, प्लीज़ मेरी हेल्प करें। तो मैंने सोचा कि यार इस, इस भाई ने हो सकता है कोई गलती कर दी हो और उसकी वजह से इनका Channel जो है डिमोनेटाइज Youtube ने कर दिया हो। मैंने उनसे पूछा कि आपने क्या गलती की थी, क्यों आपका Channel डिमोनेटाइज है। तो भाई ने बताया कि सर मेरा पाँच महीने से Channel डिमोनेटाइजेशन है। उसके बाद मैंने उनसे कहा कि चलिए आप अपने Channel का पासवर्ड और मेल आईडी दे दीजिएगा और मैं आपका Channel चेक करके बताऊंगा। तो भाई ने मुझे पासवर्ड और मेल आईडी दे दी। उसके बाद मैंने इनका Channel चेक किया और Channel चेक करने के बाद मुझे पता लगा कि इन भाई के Channel पे अब से पाँच महीने पहले एक कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आई थी, जिसकी वजह से इनका Channel डिमोनेटाइज Youtube ने कर दिया था। अब दोस्तों, इस कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक को एक्सपायर हुए, रिमूव हुए दो महीने हो चुके हैं, लेकिन दो महीने बाद भी इनके Channel पे री अप्लाई का ऑप्शन नहीं आया, यानी ये मोनेटाइजेशन के लिए री अप्लाई नहीं कर सकते अभी भी। नॉर्मल सिचुएशन में क्या होता है कि जब भी आपके Channel का मोनेटाइजेशन Youtube बंद करता है तो तीस दिन का आपको टाइम दिया जाता है। तीस दिन बाद आपके Channel पे मोनेटाइजेशन के लिए री अप्लाई का ऑप्शन आ जाता है। लेकिन इस भाई के Channel पे पाँच महीने से री अप्लाई का कोई भी ऑप्शन नहीं आया है और इनकी कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक रिमूव हुए दो महीने हो चुके हैं। दोस्तों, ये प्रॉब्लम किसी एक Channel के साथ नहीं है, ये प्रॉब्लम हजारों लाखों Channel के साथ आ रही है। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि हो सकता है कि Youtube कोई ऐसा Update करने वाला हो कि अगर आपका Channel का मोनेटाइजेशन कम्युनिटी गाइडलाइन के अगेंस्ट जा कर के डिमोनेटाइज होता है तो लाइफ टाइम के लिए हो सकता है कि आपका Channel डिमोनेटाइजेशन Youtube कर दे। अभी इस चीज़ का कोई ऑफिशियल Update नहीं है, लेकिन हो सकता है कि Youtube अभी कुछ Channel पे टेस्टिंग करके देख रहा हो ये चीज़ कि अगर आपके Channel का monetization community guideline strike, community guideline के अगेंस्ट आप वर्क कर रहे हैं और उसके बाद मोनेटाइजेशन बंद होता है तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में Youtube लाइफ टाइम के लिए आपका मोनेटाइजेशन बंद करने की सोच रहा हो। बाकी मैंने Youtube को मेल भी किया इस Channel के रिगार्डिंग, लेकिन अभी तक वहां से कोई रिप-, अ, रिप्लाई नहीं आया है। जैसे रिप्लाई आएगा तो मैं आपको फिर से इन्फॉर्म करूंगा। और जाते जाते मैं एक बात आपको और बताना चाहूँगा कि अगर आप भी YouTube पे कोई ऐसा कंटेंट डाल रहे हैं जो YouTube की पॉलिसी के अगेंस्ट है तो दोस्तों इसको डालना आप बंद कर दीजिएगा, क्योंकि 2021 के लास्ट तक YouTube ने कहा है कि हम ऐसे सभी चैनल्स को रिमूव कर देंगे जो थोड़ा सा भी हमारी पॉलिसी के अगेंस्ट जा कर के Video अपलोड करते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये Video अच्छी लगी होगी। अगर Video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ Video को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, Channel को subscribe कर दीजिएगा। मिलता हूं मैं आपसे अगली Video में, तब तक के लिए बाय बाय, thanks for.